जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे BS sharma bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव बड़े उत्साह के साथ में मनाया जाता है। इस बार दोस्तों 30 अगस्त को भगवान श्री कृष्ण की जन्मोत्सव की Janmashtami पड़ रही है। Janmashtami का अब की बार जो शुभ संयोग बन रहा है, जिसे जयंती योग भी कहा जाता है, सैकड़ों वर्षों के बाद में पड़ रहा है। दोस्तों, Janmashtami का पूर्ण संयोग बन रहा है, सर्वार्थ सिद्ध महासिद्ध योग बन रहा है। क्योंकि दोस्तों हर बार Janmashtami दो होती हैं, एक स्मार्त एक वैष्णव, परंतु अब की बार ऐसा नहीं है। Janmashtami के दिन भगवान श्री कृष्ण के जन्म नक्षत्र रोहिणी का होना, वृष राशि का होना, वृष राशि में चंद्रोदय होना, सोमवार का दिन होना, अष्टमी तिथि होनी, सब कुछ जैसा भगवान श्री कृष्ण के जन्म के समय पर सर्वार्थ सिद्ध योग बना था, वैसा ही योग बन रहा है। दोस्तों, इस बार की Janmashtami पर भगवान श्री कृष्ण की कृपा से प्रत्येक भक्त की मनोकामना पूरी होगी। भगवान श्री कृष्ण जिस प्रकार से वसुदेव देवकी के उत्पन्न हुए, माता यशोदा नंद बाबा के घर में पधारे, उसी तरह से प्रत्येक भक्त के घर में भगवान का जन्मोत्सव होगा। जिन दंपतियों को शादी को कई वर्ष हो चुके हैं, संतान की प्राप्ति नहीं हो रही, जिनको पुत्री है पुत्र की प्राप्ति नहीं हो रही, उनको पुत्र प्राप्ति का, संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा। ऐसा सर्वार्थ संयोग केवल आपको भक्ति से इसका लाभ उठाना है, भगवान की भक्ति से उपाय करने हैं। दोस्तों, Janmashtami का जो शुभ संयोग है 30 अगस्त को पड़ रहा है। सोमवार और बुधवार के दिन Janmashtami होना अति शुभ संयोग बनाती है। जयंती योग कहा जाता है, क्योंकि अष्टमी तिथि 29 अगस्त की रात को ग्यारह बज के छब्बीस मिनट से ही प्रारंभ हो जाएगी और 30 अगस्त की रात को 2 बजे तक रहेगी और 12 बजे भगवान का जन्म होता है। तो इसलिए 30 अगस्त को अष्टमी तिथि भी पूर्ण पड़ रही है। भगवान श्री कृष्ण का जन्म अष्टमी तिथि में आ रहा है और 30 अगस्त को प्रातः के छह बज के उनतालीस मिनट से रोहिणी नक्षत्र भी प्रारंभ हो जाएगा, जो 31 तारीख की सुबह 9:45 तक रहेगा। इसलिए रोहिणी नक्षत्र का होना और दोस्तों रात्रिकाल के समय वृष राशि का होना बहुत अच्छा सर्वार्थ सिद्धि योग है और प्रातः के सात पैंतालीस से हर्ष योग भी शुरू हो जाएगा। सूर्य का भी उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में प्रवेश होगा। इतने सारे सर्वार्थ सिद्धि योग, इतने संयोग, ऐसे संयोग में अगर भगवान श्री कृष्ण का इस प्रकार पूजन किया जाए जो हम विधि बताएंगे और भगवान श्री कृष्ण के सामने अगर इस उपाय को किया जाए तो निश्चित रूप से आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी, पुत्र संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का पूजन जो करना है उसकी विधि भी बता रहे हैं, पर आप एक बात का ध्यान रखें कि वीडियो में विस्तार से बताने के लिए थोड़ी लंबी बनानी पड़ जाती है। आज हम पूरी जानकारी दे रहे हैं किस प्रकार से आपको पूजन करना है। दोस्तों, आप कोशिश करें कि Janmashtami को भगवान श्री कृष्ण की Janmashtami का व्रत जरूर रखें। Janmashtami का व्रत रखने से भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त होती है और जो व्रत का परायण होता है वो रात को बारह बजे के बाद होता है। हमारे ब्रज में दिन में व्रत रखते हैं, रात को बारह बजे भगवान के जन्म के बाद में फिर भोजन करते हैं भगवान को भोग लगा के। यही ब्रजवासियों ने किया था। तो दोस्तों, इस दिन ब्रह्मचर्य का पालन करें, भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में दिन को व्यतीत करें और इस दिन रात्रि काल के समय भगवान को पंचामृत से दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, गंगा जल ये सब मिला करके भगवान को स्नान कराना है, भगवान का अभिषेक करना है। इस दिन भगवान को पहले से झूला पे बैठा दिया जाता है। इस दिन अपने लड्डू गोपाल जी के लिए झूला जरूर लेकर के आए और भगवान को झूला पर बैठा करके आप झूला अवश्य लगाएं। अगर किसी की शादी में रुकावट भी आ रही है तो सात बार झूले जरूर लगाने चाहिए भगवान को। संतान प्राप्ति के लिए, किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान को झूला अवश्य झुलाएं। और इस दिन रात्रि काल में भगवान की पूजा के समय पर यानी कि ग्यारह बजे से लेकर के बारह बजे तक संतान प्राप्ति के लिए, पुत्र प्राप्ति के लिए संतान गोपाल मंत्र का या संतान गोपाल चालीसा का पाठ अवश्य करें। इससे भगवान श्री कृष्ण प्रसन्न हो जाते हैं, मेरे बाल गोपाल प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, इस दिन जो है भगवान श्री कृष्ण का पूजन, जो लड्डू गोपाल जी का पूजन किया जाता है, उसमें एक बात का ध्यान रखें, अगर आपको पुत्र प्राप्ति की इच्छा है, संतान प्राप्ति की इच्छा है, तो भगवान श्री कृष्ण का जन्म के समय पर यशोदा मैया ने खीरा खाया था, राधा जी के समय अरबी खाई थी, तो खीरे का भोग जरूर लगाया जाता है। हमारे ब्रज में खीरे के अंदर ही भगवान को बिठा दिया जाता है, खीरा जरूर दिखाया जाता है, दर्शन कराए जाते हैं, तो खीरा जरूर चढ़ाएं। इस दिन भगवान को बांसुरी और पुत्र प्राप्ति की इच्छा है तो बांसुरी जरूर चढ़ाएं। अगर चांदी की चढ़ा सकें, चाहे छोटी सी हो तो बहुत अच्छी बात है। अपने घर के लड्डू गोपाल को भी चढ़ा सकते हैं, मंदिर में जाके भी चढ़ा सकते हैं। चांदी की बांसुरी, अगर चांदी की सामत नहीं है तो बांस की ले सकते हैं, चांदी या बांस की चलती है। बांसुरी चढ़ाएं, मोर पंख भगवान को जरूर अर्पित करें और भगवान को माखन मिश्री का भोग जरूर लगाएं और खीरा भी अर्पित करें। इस दिन अपनी मनोकामना बोलते हुए एक ध्वजा लेकर के, झंडा लेकर के भगवान के मंदिर पर जरूर लगवाना चाहिए। आपके घर के पास मंदिर है, मंदिर की चोटी पर लगवा दो या अपने घर के मंदिर में छोटा सा झंडा जरूर लगाओ, ध्वजा लगाओ। ध्वजा जो होती है ये हमारे धर्म की प्रतीक होती है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने असुरों के संहार के लिए इस दिन जन्म लिया था। इस दिन चंद्रमा जो रात्रिकाल के समय उदय का समय है, 11 बजे से लेके 11:30 के बीच तक चंद्रोदय होंगे। कहीं 5 मिनट आगे, कहीं 5 मिनट पीछे। जैसे दिल्ली का समय 11:25 का है, ऐसे ही सभी राजधानी का समय हम बता देते हैं। बाकी सभी जगहों के समय दो दो चार चार मिनट के अलग होते हैं, अंतर होते हैं। बाकी भगवान का जो जन्म होता है, भगवान प्रकट होते हैं रात्रि काल को 12 बजे पूरा समय होता है। दोस्तों, इस तरह से आपको सादा रूप से ही भगवान की पूजा कर सकते हैं और इस दिन धनिये की पंजीरी बना करके भगवान को भोग लगाया जाता है। रात को भगवान का भोग लगा के आरती करके संतान गोपाल मंत्र का जाप करके उसके बाद भगवान का प्रसाद ग्रहण करके आप व्रत खोल सकते हैं। और कई जगह पर अगर दूसरे दिन खोलना है तो प्रातः 9:45 तक खोल लेना कि 9:45 पर रोहिणी नक्षत्र समाप्त हो जाएगा 31 तारीख को। तो इसलिए सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है दोस्तों। इस दिन जो है भगवान मेरे बाल मुकुंद का, बाल गोपाल का पुत्र प्राप्ति, संतान प्राप्ति की इच्छा के लिए ये उपाय जो हमने बताए हैं, इन उपायों को जरूर करें। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा। आप सभी को भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव की बहुत बहुत बधाई हो।